Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज मैं दो स्टॉक लेके आ गया हूं, Tata Steel और jsw steel. दो भी स्टॉक एक ही सेक्टर के नीचे आते हैं, स्टील सेक्टर। अब देखिए दो स्टॉक्स के अंदर एक का लेवल कम है और एक का लेवल ज़्यादा है अकॉर्डिंग टू their capital. ठीक है दोस्तों, वो बात अलग रखते हैं। और देखिए आज हम लोग एक स्टॉक की बात करेंगे जिसमें हमें एग्जिट करना होगा और एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिसमें हमें होल्ड करके प्रॉफिट कमाना होगा। वो आपको आगे चल के बता दूंगा कि कौन से स्टॉक में होल्ड करना है और कौन से स्टॉक में एग्जिट करना है। अब देखिए jsw steel के अंदर मेरे 290 लेवल पहले भी अचीव हो चुके हैं, अभी भी अचीव हो चुके हैं। दोस्तों लगातार जो भी रैली jsw steel के अंदर आप सभी को देखने को मिली, इसके अंदर रिवर्सल और आप करेक्शन भी कहेंगे तो भी इसके अंदर लगातार स्टॉक जाएगा तो भी 250 260 के बिलो तक स्टॉक जाके ही छोड़ेगा। दोस्तों जो भी इसके अंदर अप मूव देखने को मिल रहा है, अगर ये ऊपर कंसोलिडेट नहीं कर रहा है, जो भी ऊपर कंसोलिडेशन लेवल नहीं बन रही अभी के लिए तो नहीं बन रही है दोस्तों, अगर आगे चल के भी नहीं बनेगी तो स्टॉक के अंदर धीरे धीरे रिवर्सल हमें देखने को मिलेगा। इसके लिए कौन से स्टॉक में आपको ट्रेड करना है, कौन से स्टॉक में ट्रेड नहीं करना है, अभी भी आपको थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा, आगे चल के आपको डिटेल में पूरा समझ में आ जाएगा। और Tata Steel के अंदर जो भी लेवल्स मैंने आपको थ्री नाइन्टी फोर टेन के नीचे बाई कराने के बाद फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज कराने के बाद देखिए आज के दिन भी आप Tata Steel के ऊपर डबल प्रॉफिट में है दोस्तों। फोर टेन पे ही आप लोगों को डबल प्रॉफिट के साथ एग्जिट करने के लिए पिछले वीडियो में कह दिया था। अगर आप प्रूफ चाहते हैं तो दोस्तों प्रूफ के तौर पे भी मेरा पिछला वीडियो Tata Steel का देख सकते हैं, जब क्लब करके नहीं था, आज मैं दो भाइयों को क्लब करके ला लिया हूं। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो पे आए हैं और आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए भी नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। दोस्तों जो भी इसके अंदर प्राइस मूवमेंट हो रही है jsw steel के अंदर, तो देखिए इसमें जो भी प्राइस एक्शन बनेगा, जो भी लेवल बनेगा, अगर और एक बार 52 वीक्स हाई कर रहा है तो भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर एक बार ये 52 वीक्स हाई कर चुका, दो बार कर चुका, अब ये तीसरी बार है दोस्तों जो 52 वीक्स हाई jsw steel ने अचीव करके फिर इसके अंदर रिवर्सल जाता हुआ दिखा। ये रिवर्सल आप लोगों को कंटिन्यू देखने को भी मिलेगा। अगर ये कंटिन्यू नहीं दे रहा है तो हमें थोड़ा बहुत बाइंग का झांसा देते हुए धीरे धीरे नीचे जाएगा, पर नीचे डेफिनेटली जाएगा। अभी आप लोगों को मैं अलर्ट कर दे रहा हूँ। आगे चल के जो भी कैंडल चार्ट पे बताने वाला हूँ, आप देखिए हैरान तो होंगे या परेशान तो होंगे कि इसके अंदर क्या करना है। अब देखिए डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, इसके अंदर स्टॉक रिवर्सल लेगा तो भी आप लोगों को डबल प्रॉफिट में कैसे एग्जिट होए आपको बताने वाला हूं दोस्तों। देखिए स्टॉक में से एग्जिट कर रहे हैं तो नुकसान होता है, पर एवरेज मेंटेन कर रहे हैं तो मैं आपको पक्की बात बोल सकता हूँ, स्टॉक मार्केट में नुकसान नहीं होता, प्रॉफिट ही होगा अगर आप इसको बिजनेस के तरह देखेंगे तो। ठीक है दोस्तों, फिफ्टींथ सितंबर 2020 आज का डे है ट्यूसडे। JSW steel का क्लोजिंग प्राइस है 289.60 पैसा, आज इसका डे हाई है 294.55 पैसा एंड डे लो है 288.75 पैसा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों आप एक बार ऑब्जर्व करिए, जो इसके अंदर पैंडेमिक सिचुएशन के अंदर स्टॉक गिर गया था फरवरी में, देखिए इसके अंदर अच्छा खासा अपमूव, उसके बाद वो भी रिकवर करा और मिड रेंज के हिसाब से इसने 52 वीक्स लो भी टच करा है मार्च से अप्रैल के महीने के बीच में। पर देखिए उसके हिसाब से जो सेक्टर्स जल्दी से जल्दी रिकवर हुए हैं वो है फार्मा और सीमेंट और Tata Steel. Tata Steel नहीं, स्टील सेक्टर समझिए, पूरे स्टील, सीमेंट और फार्मा सेक्टर जल्दी से जल्दी रिकवर हुए हैं। बाकी पूरे बैंक स्टॉक्स को और लगातार फाइनेंस स्टॉक्स को भी रिकवर होने थोड़ा बहुत टाइम लगा है, अभी भी मिड रेंज में ही ट्रेड कर रहे हैं, अभी रिकवरी होने के लिए इसे टाइम लगेगा दोस्तों। जो भी ये ऊपर लेके जाता हुआ आप लोगों को स्टॉक दिख रहा है, आप तो मेरे तो 290 लेवल्स थे, आप लोगों को मैंने 190 लेवल से लेके चल रहा हूँ, आप सभी को प्रॉफिट देते हुए 290 तक भी आप सभी को मैंने प्रॉफिट दे चुका हूं दोस्तों। उसके बाद स्टॉक ऊपर भी कितना बढ़े हमें नहीं पता, मुझे तो नहीं पता, ये बात भी आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया था, क्योंकि जो भी आपको अपमूव देखने को मिल रहा है ये स्टॉक फिर से 250 लेवल या 225 के लेवल के बीच में आके मिड रेंज में ट्रेड करेगा। अगर इधर ऊपर लेवल पे कंसोलिडेट नहीं हुआ तो इसके अंदर शार्प फॉल हो सकता है दोस्तों। इसके लिए जो स्टॉक आपको मैं बताने वाला हूँ एग्जिट का वो यही है, JSW steel exit करिए। अगर आप इसके अंदर एंट्री ले रहे हैं, अगर आप 280, 270 पे भी एंट्री ले चुके हैं दोस्तों, देखिए इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी ऐसे मेंटेन करिए कि इसके अंदर हमें प्रॉफिट हो। ठीक है दोस्तों, एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए अगर आपने 290 पे एंट्री लिया है, समझिए आप 280 पे भी एंट्री लिए हैं, 270 पे एवरेज करिए और 240 पे एवरेज करिए दोस्तों। यही लेवल है 270, 240 एवरेज और 210 एवरेज। अगर स्टॉक रिवर्सल लेगा तो बिलो से बिलो एवरेज आपका 240 तो बनेगा या 250, 240 के नज़दीक जिधर भी बनेगा दोस्तों। अगर आप ऊपर कितना कैपिटल लगाए हैं, नीचे कितना कैपिटल लगाए हैं, सिमिलर कैपिटल दो को मिला के 210 पे लगाना चाह रहे हैं तो भी आपका नज़दीक से नज़दीक एवरेज 220 या 215 बन जाएगा। स्टॉक के अंदर प्राइस एक्शन के हिसाब से भी देखेंगे तो एक दिन का भी चार रुपये का प्रॉफिट दे, हफ्ते में या हमें महीने में पंद्रह रुपये का प्रॉफिट देता है और पंद्रह रुपये का नुकसान देता है, तो हम लोग के पंद्रह रुपये के प्रॉफिट में ही एग्जिट हो जाएंगे दोस्तों। ठीक है, अभी, अभी के लिए तो इसके अंदर एंट्री मत लीजिए, मेरा तरफ से ये स्टॉक में एग्जिट है दोस्तों।
ये मैं टारगेट निकाला हूँ कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए। 16 सितंबर 2020 वेडनेसडे के लिए कल के लिए निकाला हूँ दोस्तों टारगेट। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं। स्ट्रिक्टली बता रहा हूँ, अगर आप मेरे टारगेट लेके चल रहे हैं तो स्टॉप लॉस और टारगेट लगा दीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आप सभी को समझ में आ जाएगा। कल आप मार्केट में मेरे लेवल्स पे, मेरे intraday टारगेट्स पे ट्रेड करना चाहते हैं तो दोस्तों अभी आप स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अब मैं आगे बढ़ जाता हूँ Tata Steel के तरफ। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। आप सभी को और एक बात बताना चाहता हूं दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं हेल्पफुल होने के लिए दोस्तों Instagram का पेज भी लेके आ गया हूँ। लाइव मार्केट के ज़्यादातर एक जगह पे अटक जाते हैं, स्टॉक प्राइस से निकल नहीं पाते, स्टॉप लॉस समझ में नहीं आता है, टारगेट समझ में नहीं आते, ज़्यादातर प्रॉब्लम्स होती ही रहती है। इसके लिए लाइव मार्केट में भी आप लोगों के साथ मैं रह सकूँ, इसीलिए मैंने Hyper Trade SB का Instagram पेज लेके आ गया हूँ। वो Instagram पेज का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों आज का दिन है 15 सितंबर 2020 ट्यूसडे। Tata Steel का क्लोजिंग प्राइस है 405.35 पैसा। आज इसका डे हाई है 14.55 पैसा एंड डे लो है 403.55 पैसा। दोस्तों पिछली बार आप सभी को मैंने 410 के नीचे एंट्री कराया था, स्टॉक 390 तक गया था। 390 वक्त जाते वक्त भी आप सभी को मैंने क्या कहा था दोस्तों, इसमें फाइव रुपीज़ सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करेंगे, आप सभी को मैंने पहले ही बता दिया था। स्टॉक 390 तक गया, शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी हमारा इसके अंदर एवरेज हो चुका है और इसके अंदर वीकली मंथली टारगेट्स के लिए भी फाइव रुपीज़ के हिसाब से देखेंगे तो भी हमारे चार एवरेज हुए हैं, सेवन रुपीज़ के हिसाब से तीन एवरेज हुए हैं। फोर टेन पे दोस्तों जिधर आपने एंट्री किया है आज के दिन, आप सभी को मैंने पिछले वीडियो में ही कह दिया था कि फोर टेन पे ही आप सभी डबल से ट्रिपल प्रॉफिट पे एग्जिट करेंगे, ये पक्की बात है दोस्तों, लिख के रख लीजिए। ये बात आप लोगों को कहा था। देखिए आज के दिन four ten point five five पैसा पे आपने एंट्री किया है या फोर टेन पे भी एंट्री किया है मेरे कहने पे, तो आप लोग डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट हो चुके हैं दोस्तों। जो भी सेवन रुपीज़ फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करे होंगे Tata Steel लिमिटेड के अंदर। अब आज के दिन इसके अंदर कल के लिए मूवमेंट क्या होगा, अगले हफ्ते के लिए मूवमेंट क्या होगा, शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या होंगे, वही आप सभी को बताने वाला हूं आगे चल के वीडियो में। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। दोस्तों क्लियरली आप देख सकते हैं, जब आपको मैंने 410 पे लेवल पे एंट्री कराने के बाद उसके बाद स्टॉक रिवर्सल गया था। जब मैंने वीडियो अपलोड किया था, जब आप लोगों को फाइव रुपीज़ सेवन रुपीज़ का प्राइस एक्शन लेवल बताया था और ये बात भी बताया था कि जिधर आप फोर टेन बिलो फोर टेन किधर भी एंट्री कर रहे हैं वही लेवल के पास आप सभी डबल प्रॉफिट के पास एग्जिट होंगे। ये मेरी पक्की बात है, ये आप सभी को मैंने बता दिया था। अगर आप प्रूफ चाहते हैं तो दोस्तों प्रूफ के तौर पे मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके आप मेरा पिछला वीडियो जो मैंने Tata Steel पे अपलोड किया था वो आप देख सकते हैं दोस्तों। हंड्रेड परसेंट देखिए क्योंकि प्रूफ इंपॉर्टेंट है। दो मिनट का टाइम निकाल लीजिए दोस्तों। और एक बात बताना चाहता हूँ, जो भी इसके अंदर रिवर्सल होगी वो रिवर्सल आगे चल के आने वाली है। 370 लेवल यानी 370 का सपोर्ट ब्रेक कर रहा है स्टॉक, आपको 340, 365, 350 लेवल किधर भी दिख सकता है क्योंकि 340 और 270 स्टैंडर्ड प्रॉफिट लेके चल रहा है। 270 को तो छेड़ेगा नहीं, अगर ये आगे चल के ट्रेड करना चाह रहा है तो 370 से 340 के लेवल के बीच ट्रेड करेगा दोस्तों। पहली बात बताना चाहता हूं आप सभी को, स्टॉक ये ऊपर लेवल पे कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है, आप देख सकते हैं। ये लेवल पे अगर ये कंसोलिडेट हो गया तो आपको मेरे शॉर्ट टर्म टारगेट 440 और हमारे प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट 470 और लॉन्ग टर्म टारगेट दोस्तों 510 से लेके मेरे फोर फाइव थर्टी तक है दोस्तों। ये वाले भी आपको अचीव होंगे। पर जो आप देख रहे हैं JSW steel के अंदर जो भी आपने लेवल्स देखे हैं वैसा ही प्राइस एक्शन इसमें ही बनेगा, वैसा ही लेवल इसमें ही बनेगा, क्योंकि स्टॉक वो बहुत छोटा है, इसके लिए वो उसका पेट बढ़ते ही जा रहा है। स्टॉक बहुत बड़ा है, इसका पेट बहुत छोटा है, कितना भी खाए इसमें धीरे धीरे ही बढ़ेगा क्योंकि वो 300 लेवल का स्टॉक है, यानी 200 से 300 लेवल का स्टॉक है, ये 400 से लेके 600 लेवल का स्टॉक है दोस्तों। इसके लिए जो भी अप मूव उसमें आएगा इसमें भी आते हुए दिखेगा, जो भी डाउन मूव इसमें आएगा ये स्टॉक में भी JSW में भी देखने को मिलेगा। इसके लिए मैं कोलैबोरेट दोनों स्टॉक को मिला के ही बात कर रहा हूँ क्योंकि आपको भी समझ में आए कि स्टॉक में कैसे डिफरेंस देखा जा सकता है सेम सेक्टर में। ठीक है दोस्तों, अब देखिए आप सभी को एंट्री कराने के बाद 390 गया है, मैंने फाइव रुपीज़ सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करने के लिए कहा, फाइव रुपीज़ के हिसाब से फोर बने हैं, सेवन रुपीज़ के हिसाब से थ्री बने हैं। हम लोग फाइव रुपीज़ के एवरेज स्ट्रेटेजी भी बात करें तो फोर हंड्रेड के पास आपका ओवरऑल एवरेज हुआ है। फोर नॉट फाइव पे गया नॉर्मल प्रॉफिट, फोर टेन पे गया डबल प्रॉफिट। आप लोगों को मैंने फोर टेन पे ही एग्जिट करने के लिए कहा है। आप देखिए फोर टेन पे एग्जिट करें, फोर नॉट फाइव पे एग्जिट करें, किधर भी एग्जिट करें, मैंने आप सभी को स्ट्रैटेजी लेवल्स बताते हुए डबल प्रॉफिट ही दिया है दोस्तों और नॉर्मल प्रॉफिट भी दिया है। अगर आप किधर भी एग्जिट करें आप सभी प्रॉफिट के साथ ही एग्जिट करें और जो भी इसके अंदर अपमूव देखने को मिलेगा, अगर इधर कंसोलिडेट हो गया तो 440 लेवल देखने को मिलेगा। अगर आप इधर भी एंट्री करना चाहते हैं फिर से एंट्री करिए, हम लोग फिर से डबल प्रॉफिट इसके अंदर कमा लेंगे दोस्तों।
ये मैं टारगेट निकाला हूँ दोस्तों कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए 16 सितंबर 2020 वेडनेसडे के लिए। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं। कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। और एक बात स्ट्रिक्टली बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आप मेरे टारगेट पे लेवल्स पे ट्रेड कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस और टारगेट लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद समझ में आ जाएगा।